प्रिय मित्रों, मैं आप सबका दोस्त Ganesh Avhad आप सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Omtek Ki Duniya में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक अवश्य देखिए और लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए मित्रों, इस महत्वपूर्ण वीडियो की शुरुआत करते हैं।
किसी मंत्र या वाक्य का बार बार धीरे धीरे पाठ करने को जप कहते हैं। सनातन धर्म में मंत्रों के जाप को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। दिनचर्या में भी पूजन के वक्त आमजन मंत्रों का जाप अमूमन करते ही हैं। बहुत से लोग अपना जाप तेज आवाज में करके पूर्ण करते हैं तो कुछ लोग मन ही मन में अपने मंत्रों का उच्चारण करते हैं। कह सकते हैं कि हर किसी का अपना अपना तरीका होता है, लेकिन ये तरीका अपने आप में जाप का प्रकार कहलाता है। Jap Sadhana के विभिन्न प्रकार होते हैं। जाप के हर तरीके की अपनी अलग विशेषता होती है। कह सकते हैं कि जिस प्रकार मन जप में लगे वही उत्तम है। जप के अनेक प्रकार हैं, उन सबको समझ ले तो एक जपयोग में ही सब साधन आ जाते हैं। परमार्थ साधन के कर्मयोग, भक्ति योग, ज्ञानयोग और राजयोग, ये चार बड़े विभाग हैं। जपयोग में इन चारों का अंतर्भाव हो जाता है। शास्त्रों में वर्णित जप के चार मुख्य प्रकार हैं, जैसे 1 वाचिक जप, 2 उपांशु जप, 3 मानस जप, 4 अजपा जप। तो आइए मित्रों, इन जप के प्रकार को विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। 1 वाचिक जप। जिस जप का इतने जोर से उच्चारण होता है कि दूसरे भी सुन सके, उसे वाचिक जप कहते हैं। बहुत लोगों का यह मानना है कि यह जप निम्न कोटि का है और इससे कुछ लाभ नहीं है, परंतु विचार और अनुभव से यह कहा जा सकता है कि यह जप भी अच्छा है। विधि यज्ञ की अपेक्षा वाचिक जप 10 गुना श्रेष्ठ है। जपयोगी के लिए पहले यह जप सुगम होता है, आगे के जप क्रमसाध्य और अभ्यास साध्य हैं। इस जप से कुछ यौगिक लाभ होते हैं। सूक्ष्म शरीर में जो षट चक्र हैं उनमें कुछ वर्ण बीज होते हैं। महत्वपूर्ण मंत्रों में उनका विनियोग रहता है। इस विषय को विद्वान और अनुभवी जपयोगियों से जानकर भावनापूर्वक जप करने से वर्ण बीज शक्तियां जाग उठती हैं। इस जप से वाचा सिद्धि तो होती ही है। उसके शब्दों का बड़ा महत्व होता है। वे शब्द कभी व्यर्थ नहीं होते। अन्य लोग उसकी आज्ञा का पालन करते हैं। जितना जप हुआ रहता है उसी हिसाब से यह अनुभव भी प्राप्त होता है। वाचा शक्ति भी सिद्ध हो जाए तो उससे संसार के बड़े बड़े काम हो सकते हैं। कारण संसार के बहुत से काम वाणी से ही होते हैं। वाचा शक्ति संसार की समूची शक्ति का तीसरा हिस्सा है। यह जप प्रपंच और परमार्थ दोनों के लिए उपयोगी है। 2 उपांशु जप। वाचिक जप के बाद का यह जप है। इस जप में होंठ हिलते हैं और मुंह में ही उच्चारण होता है। स्वयं ही सुन सकते हैं, बाहर और किसी को सुनाई नहीं देता। विधि यज्ञ की अपेक्षा यह जप 100 गुना श्रेष्ठ है। इससे मन की एकाग्रता आरंभ होती है, वृत्तियां अंतर्मुख होने लगती हैं और वाचिक जप के जो जो लाभ होते हैं वे सब इसमें होते हैं। इससे अपने अंग प्रत्यंग में उष्णता बढ़ती हुई प्रतीत होती है। यही तप का तेज है। इस जप में दृष्टि अर्धोन्मीलित रहती है और मनोवृत्तियां कुंठित सी होती हैं।
3. मानस जप। यह तो जप का प्राण ही है। इससे साधक का मन आनंदमय हो जाता है। इसमें मंत्र का उच्चार नहीं करना होता है, मन से ही मंत्रावृत्ति करनी होती है। नेत्र बंद रहते हैं, मंत्रार्थ का चिंतन ही इसमें मुख्य है। विधि यज्ञ की अपेक्षा यह जप 1000 गुना श्रेष्ठ है। भिन्न मंत्रों के भिन्न भिन्न अक्षरार्थ और कूटार्थ होते हैं, उन्हें जानने से इष्टदेव के स्वरूप का बोध होता है। पहले इष्टदेव का सगुण ध्यान करके यह जप किया जाता है, पीछे निर्गुण स्वरूप का ज्ञान होता है और तब उसका ध्यान करके जप किया जाता है। नादानुसंधान के साथ साथ यह जप करने से बहुत अधिक उपायकारी होता है। केवल नादानुसंधान या केवल जप की अपेक्षा दोनों का योग अधिक अच्छा है। चित्त जैसे जैसे विषयों से उपराम होगा वैसे वैसे यह अनाहत नाद अधिकाधिक सुनाई देगा। नादाभ्यंतर ज्योति में जहां मन लीन हुआ तहां फिर इस संसार में नहीं आना होता है, अर्थात मोक्ष होता है। 4. अजपा जप। यह सहज जप है और सावधान रहने वालों से ही यह जप होता है। किसी भी परिस्थिति में यह जप किया जा सकता है। अनुभवी महात्माओं में यह जप देखने को मिलता है। इस जप के लिए माला की भी आवश्यकता नहीं होती है। श्वासोच्छ्वास की क्रिया बराबर हो ही रही है, उसी के साथ मंत्रावृत्ति की जा सकती है। अभ्यास से मंत्रार्थ भावना दृढ़ हुई रहती है, सो उसका स्मरण होता है। जब तक श्वासोच्छ्वास चल रहा है तब तक सहस्रों संख्या में जप होता रहता है। मित्रों, इस तरह से हमने शास्त्रों में वर्णित 4 प्रकार के मंत्र जाप को विस्तार से जानने का प्रयास किया है। इसके अलावा भी मंत्र जाप के और भी उप प्रकार हैं, उन पर हम अगली वीडियो में चर्चा करेंगे। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।